उजास, प्रवेशिका, भाग एक, पाठ दो, बातचीत, भाग एक, इ, ई, ब, त, म, ख, ट, च, पृष्ठ 24 और पृष्ठ 25 इन दोनों पृष्ठों पर एक चित्र है। पृष्ठ 24 पर एक डाकघर का चित्र है, जिस पर लिखा है, डाकघर जनपद मुरारी। यहाँ पर डाकघर में एक व्यक्ति को कार्य करते दिखाया गया है। डाकघर के बाहर दीवार पर एक लेटर बॉक्स लगा है, जिसमें एक व्यक्ति अपना पत्र डाल रहा है। उसके पास कुछ बच्चे खड़े हैं। पास ही एक व्यक्ति जा रहा है। डाकघर के पास ही एक पत्र पत्रिकाओं की दुकान है। यहाँ पर दो चारपाई हैं। एक चारपाई पर एक व्यक्ति बैठा अखबार पढ़ रहा है और दूसरी चारपाई पर एक बच्चा बैठा किताब पढ़ रहा है। यहाँ पर दो लड़कियाँ भी खड़ी हैं और उस लड़के को किताब पढ़ते हुए देख रही हैं। पृष्ठ 25 पर एक चाय की दुकान का चित्र है। चाय की दुकान में एक व्यक्ति चाय बनाता हुआ दिखाई दे रहा है और दुकान पर लिखा है, नंदू टी स्टॉल। दुकान के अंदर एक टीवी लगा है। टीवी को तीन व्यक्ति देख रहे हैं और दुकान की दीवार पर एक विज्ञापन चस्पा है। यहीं पर एक औरत दीवार पर टेक लगाए बैठी है। चित्र के ऊपर वाले भाग में एक नेता को भाषण देते दिखाया गया है और कुछ व्यक्ति उनका भाषण सुन रहे हैं। सामने एक बस जाती दिखाई गई है। कुली को सामान ले जाते दिखाया गया है। यहीं पर एक कुत्ते को दिखाया गया है। कुछ व्यक्ति बेंच पर बैठे हैं। कुछ बच्चे सड़क पर जा रहे हैं। दो व्यक्ति आपस में बातें कर रहे हैं। दो बच्चे सड़क पर जा रहे हैं। चाय की दुकान के पास ही एक महिला बैठी अपना सामान बेच रही है। बातचीत के लिए। अपनी बात दूसरों तक पहुँचाने के लिए इस चित्र में कौन-कौन से तरीके इस्तेमाल किए जा रहे हैं? दो, क्या आप कभी डाकघर गए हैं? तीन, आप डाकघर किन-किन कामों से जाते हैं? चार, खबरें किन-किन तरीकों से मिलती हैं? और पाँच, मोबाइल का प्रयोग बातचीत के अलावा किन-किन कामों के लिए करते हैं? पाठ दो, पृष्ठ 26 बातचीत। इ ई ब त म ख ट च। दस से बीस तक की संख्याएँ पहचानना, पढ़ना और लिखना। बीस तक की संख्याओं का जोड़ और घटा करना। चित्र से अनुमान लगाकर पढ़िए। इस पृष्ठ पर चार विभिन्न चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में एक पेपर पर कुछ लिखा हुआ है और उसके ऊपर लिखा है समाचार पत्र। अब आपको ये अनुमान लगाना है कि ये चित्र किसका है। तो इसे देखकर हमने ये अनुमान लगाया कि ये चित्र अखबार का है। दूसरा चित्र एक यंत्र का है, जिसमें हम सामने से कुछ बोलकर अपनी आवाज़ दूसरों तक पहुंचाते हैं। तो इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये चित्र माइक का है। तीसरे चित्र में एक बेंच पर दो व्यक्ति आपस में बातें करते दिखाए गए हैं। तो इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये चित्र बातचीत का है। चौथे चित्र में एक यंत्र दिखाया गया है। इस यंत्र में शून्य से नौ तक के अंक अंकित हैं। पृष्ठ 27 इस पृष्ठ पर पाँच चित्र दिखाए गए हैं। पहले चित्र में एक कार्ड नुमा कागज़ पर कुछ लिखा हुआ है और उसके ऊपर डाक टिकट लगी है और नीचे पिन कोड लिखा हुआ है। इसका उपयोग हम एक दूसरे को संदेश पहुँचाने के लिए करते हैं। तो इस चित्र को देखकर हमने ये अनुमान लगाया कि ये चिट्ठी का चित्र है। एक अन्य चित्र में एक दृश्य यंत्र है, जिस पर एक स्क्रीन है। इस यंत्र का उपयोग हम समाचारों, खेल की जानकारियाँ और मनोरंजन इत्यादि के लिए करते हैं। तो इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये चित्र टेलीविज़न का है। एक अन्य चित्र में एक लिफाफा दिखाया गया है।
और साथ ही एक चिन्ह बना है। तो इससे हमने ये अनुमान लगाया कि ये चित्र एसएमएस का है। यहाँ पर एक यंत्र दिखाया गया है। इस यंत्र के माध्यम से हम अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं और साथ ही उनकी बात को सुन भी सकते हैं। तो इसे देखकर हमने ये अनुमान लगाया कि ये चित्र टेलीफोन का है और अंतिम चित्र एक लाल रंग की पेटी का है। इस डिब्बे में पत्र डालने के लिए जगह है और साथ ही नीचे ताला दिखाया गया है और इस डिब्बे पर डाक का निशान बना है। तो इसे देखकर हमने ये अनुमान लगाया कि ये डाक पेटी है। शिक्षक निर्देश, सहभागियों से सभी चित्रों की पहचान करवाएँ। चित्रों के नीचे उनसे संबंधित शब्द दिए गए हैं। चित्र के आधार पर शब्दों को अनुमान लगाकर पढ़वाएँ। पृष्ठ 28 चित्र से अनुमान लगाकर पढ़िए। आपके घर और आपके आसपास इनमें से किनका इस्तेमाल होता है? सही का निशान लगाइए। इस पृष्ठ पर चार चित्र बने हैं। पहले चित्र में पहला चित्र एक श्रव्य यंत्र का है, जिसके ऊपर एक एंटीना लगा है और दो बटन दिए गए हैं। इस पृष्ठ पर चार चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र एक रेडियो का है, उसके नीचे है रिक्त स्थान। दूसरा चित्र टेलीविज़न का है, उसके नीचे है रिक्त स्थान और उसके नीचे लिखा है टेलीविज़न। तीसरा चित्र एक डाक पेटी का है, उसके नीचे है रिक्त स्थान और उसके बाद लिखा है डाक पेटी। और चौथा चित्र एक पेन का है, उसके नीचे रिक्त स्थान है और उसके नीचे लिखा है पेन। अब आपको इन चित्रों को देखकर यह बताना है कि आपके घर और आसपास इनमें से किन का इस्तेमाल होता है। पृष्ठ 29 पढ़िए और लिखिए। इस पृष्ठ पर दो अक्षर दिए गए हैं और उनके सामने उनसे बनने वाले शब्द लिखे हैं, साथ ही उनके चित्र भी हैं। पहला अक्षर है इ। इ से बनने वाले शब्द हैं इमली, और इकतारा। यहाँ पर इमली और इकतारे का चित्र है। यहाँ पर बिंदुओं की सहायता से इ को लिखा गया है। अब आपको इन्हीं बिंदुओं की मदद से इ को लिखना है और साथ ही स्वयं बिना बिंदुओं की मदद से इ को लिखना है और पंक्ति को पूरा करना है। इस तरह से आप इ अक्षर से अन्य शब्द पढ़ और लिख सकते हैं। दूसरा अक्षर है ई। यहाँ पर ई से बनने वाले दो शब्द लिखे गए हैं और साथ ही इनके चित्र भी हैं। पहला शब्द है ईख और दूसरा है ईमेल। यहाँ पर बिंदुओं की सहायता से ई को लिखा गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की सहायता से ई को बनाइए और बिना बिंदुओं की मदद से ई को बनाने का प्रयास कीजिए और पंक्ति को पूरा कीजिए। ई से और भी शब्द बनाए जा सकते हैं। अब आप स्वयं ई से बनने वाले अन्य शब्द पढ़िए और उन्हें लिखिए। पृष्ठ तीस। अगला अक्षर है ब। ब से बनने वाले यहाँ पर दो शब्द दिए गए हैं। पहला शब्द है बस और दूसरा है बच्चे। यहाँ पर बस का चित्र और बच्चों का चित्र है। बिंदुओं की मदद से यहाँ ब को बनाया गया है। अब आप बिंदुओं की मदद से ब को बनाइए और बिना बिंदुओं की मदद से भी ब को लिखकर पंक्ति को पूरा कीजिए। अगला अक्षर है बा। बा से बनने वाले दो शब्द यहाँ पर हैं, बादल और बाल। यहाँ पर बादल और बाल के चित्र भी हैं। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से बा को बनाया गया है। अब आप बिंदुओं की मदद से बा को बनाएँ और बिना बिंदुओं की मदद से भी बा को लिखकर पंक्ति को पूरा करें। बा से और भी अनेक शब्द बनाए जा सकते हैं। आप बा की मदद से अन्य शब्द स्वयं पढ़ें और उन्हें लिखें।
पृष्ठ 31 अगला अक्षर है बी। यहाँ पर बी से बनने वाले दो शब्द लिखे हैं। पहला है बिजली और दूसरा है बिल्ली। यहाँ पर बादलों के बीच बिजली को कड़कते दिखाया गया है और दूसरा चित्र एक बिल्ली का है। साथ ही यहाँ पर बिंदुओं की सहायता से बी को लिखा गया है। अब आप बिंदुओं की सहायता से बी को लिखिए और बिना बिंदुओं की मदद से भी बी को लिखकर दी गई पंक्ति को पूरा कीजिए। आप बी अक्षर से बनने वाले और भी शब्द स्वयं पढ़िए और उन्हें लिखिए। अगला अक्षर है बी। यहाँ पर बी से बनने वाले दो शब्द दिए गए हैं, साथ ही उनके चित्र भी बने हैं। पहला शब्द है बीज और दूसरा है बीन। बीज के ऊपर बीज का चित्र है और बीन के ऊपर बीन का चित्र बना है। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से बी को बनाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से बी को बनाइए और बिना बिंदुओं की मदद से भी बी को बनाकर पंक्ति को पूरा कीजिए। आप बी अक्षर से बनने वाले और भी अनेक शब्द स्वयं पढ़िए और उन्हें लिखिए। शिक्षक निर्देश। चित्र देखकर शब्द पढ़ने में सहभागियों की मदद करें। उनसे अक्षर लिखवाएँ। दी गई जगह में चित्र का नाम लिखवाएँ। पृष्ठ बत्तीस। अगला अक्षर है त। यहाँ पर त से दो शब्द लिखे गए हैं। त से तबला और त से तकिया। यहाँ पर तबला और तकिया का चित्र है। बिंदुओं की सहायता से त अक्षर को यहाँ बनाया गया है। अब आप बिंदुओं की सहायता से त अक्षर को बनाएँ और बिना बिंदुओं की सहायता से भी त अक्षर को लिखें और दी गई पंक्ति को पूरा भी करें। आप त से बनने वाले और भी अनेक शब्दों को पढ़ें और उन्हें लिखें। अगला अक्षर है ता।
यहाँ पर कुछ तारों का चित्र है और साथ ही एक ताले का चित्र बना है। बिंदुओं की मदद से ता को बनाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से ता को पूरा करें और बिना बिंदुओं की मदद से भी ता अक्षर को लिखकर पंक्ति को पूरा करें। पृष्ठ तैंतीस। अगला अक्षर ति। ति से बनने वाले यहाँ पर शब्द दिए गए हैं तितली और तिजोरी। तितली के ऊपर तितली का एक चित्र बना है। तिजोरी के ऊपर एक तिजोरी का चित्र है। बिंदुओं की मदद से यहाँ पर ति अक्षर को बनाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से ति अक्षर को स्वयं बनाएँ और बिना बिंदुओं की मदद से भी ति अक्षर को लिखकर दी गई पंक्ति को पूरा भी करें। अगला अक्षर है ती। ती से यहाँ पर दो शब्द दिए गए हैं। पहला है तीली और दूसरा है तीर। तीली के ऊपर एक माचिस की डिब्बी और एक तीली का चित्र है और तीर के ऊपर तीर का चित्र बना है। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से ती अक्षर को बनाया गया है। अब आप स्वयं बिंदुओं की मदद से ती अक्षर को बनाएँ और साथ ही बिना बिंदुओं की मदद से भी ती अक्षर को बनाकर दी गई पंक्ति को पूरा करें। पृष्ठ चौंतीस। अगला अक्षर है म। यहाँ पर म अक्षर से दो शब्द दिए गए हैं। पहला शब्द है मछली और दूसरा है मगर। मछली के ऊपर मछली का चित्र बना है और मगर के ऊपर एक मगर का चित्र बना है। इसी प्रकार आप स्वयं भी म अक्षर से बनने वाले और भी शब्द पढ़ें और उन्हें लिखें। अगला अक्षर है माँ। यहाँ पर माँ से दो शब्द बनाए गए हैं। पहला है मालिश और दूसरा है मालगाड़ी। मालिश के ऊपर एक औरत को अपने बच्चे की मालिश करते दिखाया गया है और साथ ही एक बच्चे का चित्र भी बना है।
मालगाड़ी के ऊपर मालगाड़ी का चित्र है। यहाँ पर मालगाड़ी के दो डिब्बे दिखाए गए हैं। यहाँ पर कुछ बिंदुओं की मदद से माँ अक्षर को बनाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से माँ अक्षर को बनाएँ और बिना बिंदुओं की मदद से भी माँ अक्षर को बनाते हुए दी गई पंक्ति को पूरा भी करें। पृष्ठ 35 अगला अक्षर है मी। यहाँ पर मी से बनने वाले दो शब्द दिए गए हैं। पहला है मिठाई और दूसरा है मिल। मिठाई के ऊपर मिठाई का चित्र बना है और मिल के ऊपर मिल का चित्र है। यहाँ पर कुछ बिंदुओं की सहायता से मी अक्षर को बनाया गया है। अब आप स्वयं इन्हीं बिंदुओं की मदद से मी अक्षर को पूरा करें और इसके अलावा बिना बिंदुओं की मदद से भी मी अक्षर को लिखकर दी गई पंक्ति को पूरा करें। अगला अक्षर है मी। मी से बनने वाले दो शब्द यहाँ पर दिए गए हैं। पहला शब्द है मील का पत्थर और दूसरा है मीटर टेप। मील का पत्थर के ऊपर मील के पत्थर का चित्र है और मीटर टेप के ऊपर मीटर टेप का चित्र है। यहाँ पर कुछ बिंदुओं की सहायता से मी अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की सहायता से मी अक्षर को पूरा करें। अब आप बिना बिंदुओं की मदद से भी मी अक्षर को लिखकर पंक्ति को पूरा करें। पृष्ठ 36 अगला अक्षर है ख। ख से बनने वाले दो शब्द यहाँ पर दिए गए हैं। पहला है खपरेल और दूसरा है खतरा। खपरेल के ऊपर एक खपरेल का चित्र है और खतरा के ऊपर खतरे का चित्र है। यहाँ पर बिंदुओं की सहायता से ख अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से ख अक्षर को पूरा करें और दिए गए स्थान में बिना बिंदुओं की मदद से भी ख अक्षर को लिखकर इस पंक्ति को पूरा करें। अगला अक्षर है खा। खा से बनने वाले दो शब्द यहाँ पर हैं, खाट और खाता।
खाट के ऊपर एक खाट का चित्र है और खाता के ऊपर एक खाते वाली किताब का चित्र है। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से खा अक्षर को लिखा गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से खा अक्षर को बनाएँ और साथ ही बिना बिंदुओं की मदद से भी खा अक्षर को बनाकर इस पंक्ति को पूरा करें। खा अक्षर से और भी अनेक शब्द बनाए जा सकते हैं। आप उन शब्दों को पढ़ें और उन्हें लिखें। पृष्ठ सैंतीस। अगला अक्षर है खि। खि से बनने वाले दो शब्द यहाँ पर दिए गए हैं। पहला शब्द है खिलौने और दूसरा है खिलाड़ी। खिलौने के ऊपर कुछ खिलौनों का चित्र है और खिलाड़ी के ऊपर खिलाड़ी का चित्र है। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से खी अक्षर को लिखा गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से खी अक्षर को स्वयं बनाएँ और बिना बिंदुओं की मदद से भी खी अक्षर को बनाते हुए दी गई पंक्ति को पूरा भी करें। अब आप खी अक्षर से बनने वाले और भी शब्द स्वयं पढ़ें और लिखें। अगला अक्षर है खी। खी से बनने वाले दो शब्द यहाँ पर हैं, खीर और खील। खीर के ऊपर एक कटोरी में खीर का चित्र है। खील के ऊपर एक कटोरी में खील का चित्र है। यहाँ पर कुछ बिंदुओं की मदद से खी अक्षर को बनाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से खी अक्षर को स्वयं बनाएँ और बिना बिंदुओं की मदद से भी खी अक्षर को बनाते हुए पंक्ति को पूरा करें। अब आप खी अक्षर से बनने वाले इसी प्रकार के अन्य शब्दों को पढ़ें और लिखें। पृष्ठ 38 अगला अक्षर है ट। यहाँ पर ट अक्षर से दो शब्द दिए गए हैं। पहला है टमटम और दूसरा है टन टन टमटम के ऊपर एक घोड़ा गाड़ी का चित्र है, जिस पर दो व्यक्ति बैठे हुए हैं और टनटन के ऊपर एक घंटी का चित्र है।
यहाँ पर बिंदुओं की सहायता से ट अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से दिए गए ट अक्षर को पूरा करें और बिना बिंदुओं की सहायता से भी ट अक्षर को बनाकर दी गई पंक्ति को पूरा भी करें। अब आप ट अक्षर से बनने वाले कुछ और शब्दों को भी पढ़ें और उन्हें लिखें। अगला अक्षर है टा। टा से बनने वाले दो शब्द यहाँ पर हैं, टाटा और टाई। टाटा के ऊपर एक बच्चे को टाटा करते दिखाया गया है और टाई के ऊपर टाई का चित्र है। यहाँ कुछ बिंदुओं की मदद से टा अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की सहायता से टा अक्षर को स्वयं बनाएँ और दी गई पंक्ति में बिना बिंदुओं की सहायता से भी टा अक्षर को बनाते हुए पंक्ति को पूरा भी करें। अब आप टा अक्षर से बनने वाले इसी तरह के और शब्द स्वयं पढ़ें और उन्हें लिखें। पृष्ठ उनतालीस। अगला अक्षर है टी। टी से बनने वाले यहाँ पर दो शब्द हैं, टिड्डा और टिकिया। टिड्डा के ऊपर एक पत्ती पर एक टिड्डे का चित्र है और टिकिया के ऊपर एक साबुन की टिकिया का चित्र बना है। बिंदुओं की मदद से यहाँ पर टी अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से टी अक्षर को स्वयं पूरा करें और दी गई पंक्ति में बिना बिंदुओं की मदद से भी टी अक्षर को बनाएँ। अब आप टी अक्षर से बनने वाले और भी शब्द स्वयं पढ़ें और उन्हें लिखें। अगला अक्षर है टी। यहाँ पर टी अक्षर से बनने वाले दो शब्द दिए गए हैं। पहला है टीला और दूसरा है टीका। टीला के ऊपर एक टीले का चित्र है और टीका के ऊपर एक नर्स द्वारा बच्चे को टीका लगाते दिखाया गया है, जो अपनी माँ की गोद में है। यहाँ पर कुछ बिंदुओं की सहायता से टी अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से टी अक्षर को खुद लिखें और बिना बिंदुओं की मदद से भी दी गई पंक्ति में टी अक्षर को स्वयं लिखें। अब आप टी अक्षर से बनने वाले इसी प्रकार के और भी शब्द स्वयं पढ़ें और उन्हें लिखें।
पृष्ठ चालीस। अगला अक्षर है च। च से बनने वाले दो शब्द यहाँ पर हैं, चरखा और चम्मच। चरखा के ऊपर चरखे का चित्र है और चम्मच के ऊपर चम्मच का चित्र है। यहाँ पर बिंदुओं की मदद से च अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से च अक्षर को पूरा करें और बिना बिंदुओं की मदद से भी च अक्षर को खुद लिखकर पंक्ति को पूरा करें। अब आप चा अक्षर से बनने वाले और भी शब्द स्वयं पढ़कर उन्हें लिखें। अगला अक्षर है चा। यहाँ पर चा से बनने वाले दो शब्द हैं, चाकू और चारपाई। चाकू के ऊपर एक चाकू का चित्र है और चारपाई के ऊपर एक चारपाई का चित्र है। बिंदुओं की मदद से यहाँ पर चा अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप बिंदुओं की मदद से च अक्षर को पूरा करें और साथ ही बिना बिंदुओं की मदद से भी दी गई पंक्ति में च अक्षर को लिखें। पृष्ठ इकतालीस। अगला अक्षर है चि। चि से बनने वाले दो शब्द यहाँ पर हैं, चिड़िया और चिट्ठी। चिड़िया के ऊपर एक चिड़िया का चित्र है और चिट्ठी के ऊपर एक चिट्ठी का चित्र है। बिंदुओं की मदद से यहाँ पर चि अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप इन्हीं बिंदुओं की मदद से चि अक्षर को पूरा करें और साथ ही दी गई पंक्ति में चि अक्षर को बिना बिंदुओं की मदद से भी लिखें। अब आप चि अक्षर से बनने वाले और भी कई शब्द स्वयं पढ़कर उन्हें लिखें। अगला अक्षर है ची। यहाँ पर ची अक्षर से बनने वाले दो शब्द हैं, चीनी और चील। चीनी के ऊपर एक चीनी के डिब्बे का चित्र है और साथ में एक चम्मच में चीनी को दिखाया गया है। चील के ऊपर एक चील का चित्र है। बिंदुओं की मदद से ची अक्षर को बनाकर दिखाया गया है। अब आप बिंदुओं की मदद से ची अक्षर को पूरा करें और साथ ही बिना बिंदुओं की मदद से भी ची अक्षर को स्वयं लिखकर पंक्ति को पूरा करें। अब आप ची अक्षर से बनने वाले और भी शब्द खुद पढ़ें और उन्हें लिखें।